हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं प्रिंस और आप देख रहे हैं SCORE MORE। चलिए हम लोग आज स्पीडी जो सामान्य विज्ञान की किताब है, इसके संपूर्ण जीव विज्ञान के क्वेश्चंस को हम लोग एक ही वीडियो में देखने वाले हैं। मतलब ये वीडियो आपके लिए मैराथन वीडियो होने वाली है, जिसमें हम लोग आज लगभग 700 से अधिक प्रश्नों को एक साथ करने वाले हैं। तो आप लोग तैयार हो जाइए इस मैराथन वीडियो करने के लिए। ये बुक है आपके सामने स्पीडी रेलवे भर्ती परीक्षा हेतु। तो इसमें जितने भी प्रश्न आपके जीव विज्ञान से बनते हैं, चाहे वो जिस परीक्षा में आए हों, सबको इसमें समाहित किया गया है और मैं पूरे जीव विज्ञान के प्रश्नों को एक ही वीडियो में भी खत्म करने वाला हूँ। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चंस की तरफ। उसके पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले जाके आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और हम लोग करते हैं पहले क्वेश्चंस को। जीव विज्ञान एवं जंतु विज्ञान के पिता किसको कहते हैं? अरस्तु को। और यही यदि आपको बात आ जाए बोटनी की, जिसको हम लोग वनस्पति विज्ञान कहते हैं, तो उसके पिता आपके हो जाएंगे थियोफ्रेस्टस। आगे है आपके चिकित्सा विज्ञान के पिता, ये कहे जाते हैं हिपोक्रेटस। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ में किसने की? रॉबर्ट हुक ने की थी। सबसे छोटी कोशिका यदि माना जाए तो माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा को कहते हैं, और सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। बढ़ते हैं आगे। पत्तियों का रंग पीला होने के कारण उसमें कैरोटीन का निर्माण होता है और हरा वो वर्णिक लवक यानी कि क्लोरोफिल के कारण होता है। फलों के छिलके एवं फूलों में वर्णिक लवक यानी कि क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। लाइसोसोम को क्या कहते हैं? आत्महत्या की थैली कहते हैं। राइबोसोम को प्रोटीन के फैक्ट्री कहते हैं। राइबोसोम आरएनए तथा प्रोटीन के बने होते हैं। राइबोसोम किससे बनते हैं? आरएनए और प्रोटीन के मिलने से। केंद्रक में गुणसूत्र डीएनए तथा प्रोटीन के बने होते हैं। केंद्रक में गुणसूत्र डीएनए तथा आरएनए, ये तीनों चीज रहते हैं। मनुष्य में तेईस जोड़े क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, यानी कि टोटल छियालीस क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं मनुष्य में, एक सामान्य मनुष्य में। किसी किसी को डाउन सिंड्रोम वगैरह रहता है तो उसके अंदर छियालीस या पैंतालीस, मतलब पैंतालीस या सैंतालीस इस तरह के हो जाते हैं, लेकिन सामान्य जो मनुष्य होता है उसमें छियालीस पाए जाते हैं। तो याद रखिएगा तेईस जोड़ी। डीएनए एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है। कोशिका विभाजन से जीव में प्रजनन एवं वृद्धि होती है। कोशिका विभाजन से क्या होता है? कोशिका विभाजन के फलस्वरूप ही प्रजनन होता है और जीवों में वृद्धि होती है। समसूत्री विभाजन के कारण जीवों में वृद्धि एवं विकास होता है। कोशिका जीवन की सबसे छोटी एवं रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। अब रचनात्मक और कार्यात्मक से क्या मतलब है? यानी कि एक छोटी सी यूनिट आप लीजिएगा जिसमें शरीर का पूरा का पूरा आपको समझ में आया कि किस तरह से मेटाबॉलिज्म वगैरह सब चल रहा है, तो वो किसमें होता है? कोशिका के अंदर होता है। इसलिए कोशिका को हम लोग मतलब फाउंडेशन स्टोन भी कहते हैं पूरे शरीर का। बढ़ते हैं आगे। मानव शरीर में करीब पांच अरब कोशिकाएं होती हैं। पांच अरब कोशिकाएं आपको मानव शरीर के अंदर देखने के लिए मिलती हैं। गुणसूत्र की खोज किसने की थी? वाल्डेयर ने। जोहानसन ने जीन शब्द का प्रतिपादन किया था। इन सब बातों को ध्यान रखिएगा, कई बार पूछे जाते हैं बीपीएससी जैसे एग्जाम्स में। सबसे छोटी कोशिकांग राइबोसोम्स को कहते हैं, राइबोसोम को, सॉरी, राइबोसोम को सबसे छोटी कोशिकांग कहते हैं, यानी कोशिका का अंग, कोशिका नहीं, सबसे छोटी का कोशिका का अंग कौन है? राइबोसोम है। आरएनए का प्रमुख कार्य प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना होता है।
आरएनए से डीएनए बनाने की विधि को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। और यदि आरएनए से आरएनए बन रहा है, जैसे आप कोरोना में देख रहे होंगे कि शरीर में एक कोरोना का वायरस प्रवेश किया और लगातार कोरोना वायरस बनते जा रहा है शरीर के अंदर, उसको रेप्लिकेशन कहते हैं। मतलब यदि डीएनए से डीएनए लगातार बन रहा है उसको रेप्लिकेशन कहेंगे, या फिर आरएनए से यदि आरएनए लगातार बन रहा है तो उसको भी हम लोग रेप्लिकेशन कहेंगे। लेकिन यदि डीएनए से आरएनए बन गया तो उसको ट्रांसक्रिप्शन कहेंगे, और आरएनए से जब डीएनए बनेगा तो उसको रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। ये चारों टर्म याद रखिएगा। शैवालों का अध्ययन कहते हैं फाइकोलॉजी, और कवकों के अध्ययन को कहते हैं माइकोलॉजी। ध्यान रखिएगा। अनावृत बीजी पौधा वह होता है जिसके बीज के आवरण का आवरण या कवच नहीं होता है। मतलब पौधे दो तरह के होते हैं, एक होते हैं आवृत बीजी और दूसरे होते हैं अनावृत बीजी। तो अनावृत बीजी मतलब उसके बीज के ऊपर कोई आवरण नहीं है, डायरेक्ट आपको बीज देखने के लिए मिल जाएगा। और आवृत बीज में क्या होता है कि उसके बीज के ऊपर कवर होता है, ठीक है, उसको आवृत बीजी कहते हैं। शैवालों में कार्बोहाइड्रेट्स, अकार्बनिक पदार्थ, विटामिन आदि प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सबसे छोटा आवृत बीजी पादप यदि कहें वो होता है लेमना। सबसे बड़ा आवृत बीजी पादप यूकेलिप्टस होता है। सबसे छोटा फूल किसका होता है? वुल्फिया का। और सबसे बड़ा फूल आपका रेफ्लेसिया का होता है। और रेफ्लेसिया के जो फूल होते हैं इनके अंदर परागण जो होता है हाथी के सूंड के माध्यम से होता है, क्योंकि इसके फूल जो है ना चालीस चालीस किलो के एक होते हैं। सोचिए उतने बड़े फूल जो हैं उस पर कोई मतलब भंवरा या वगैरह या फिर आपके हाथों से उसमें परागण नहीं होता, हाथी के सूंड से उसमें परागण होता है। ये पूछ लिया जाता है कई बार क्वेश्चंस में। सबसे बड़ी पत्ती होती है विक्टोरिया रेजिया की, एक पौधा है। सबसे छोटा बीज आर्किड का होता है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। इसके साथ जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं वो मैं आपको बताते जाऊंगा, आप ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ा बीज किसका होता है? लेडोसिया का। सबसे छोटा अनावृत बीजी पौधा जो होता है उसका नाम है जैमिया पिग्मिया। केंद्रक की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा का पावर हाउस कहते हैं, यानी कि ऊर्जा गृह कहते हैं। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वाटसन एम क्रिक ने। संपूर्ण शरीर में रक्त का परिसंचरण हृदय करता है। हृदय के माध्यम से हमारे शरीर के अंदर रक्त का परिसंचरण होता रहता है, मतलब सर्कुलेशन होता है। मनुष्य के शरीर में लगभग पाँच से छह लीटर रक्त रहता है। कई लोग इसमें चार से पाँच लीटर में कंफ्यूज होते हैं, नहीं, पाँच से छह लीटर रक्त रहता है, याद रखिएगा। लाल रक्त कण गोलाकार केंद्र रहित होते हैं, किंतु इनमें हीमोग्लोबिन होता है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि लाल रक्त कण में क्या नहीं होता है, तो लोग हीमोग्लोबिन लगा देते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा उसमें केंद्र नहीं होता है, मतलब केंद्रक नहीं होता है, हीमोग्लोबिन होता है। लाल रक्त कण का जीवन काल 120 दिन का होता है। लाल रक्त कण का मुख्य कार्य ऑक्सीजन और CO2 का संवहन करना है। ये पूरे शरीर में ऑक्सीजन को और CO2 को प्रवाहित करते रहते हैं, मतलब रिच जब ब्लड होगा उसमें ऑक्सीजन जाएगा, उधर जब लौट के आएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड आएगा। आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में होता है।
खास करके डब्ल्यूबीसी का ही होता है अस्थि मज्जा, ऐसे आरबीसी डब्ल्यूबीसी का आप याद रखिएगा, अस्थि मज्जा में होता है। प्लीहा को शरीर का रक्त बैंक कहा जाता है और प्लीहा में ही आरबीसी का कब्रगाह होता है, मतलब आरबीसी जाकर वहीं मरता है। श्वेत रक्त कण का मुख्य कार्य क्या है? तो बाहर से यदि कोई रोगाणु आ रहा है उससे लड़ना है और उसको खत्म कर देना है ताकि शरीर हमारा किसी अन्य रोग से ग्रसित न हो। तो एड्स जब होता है आपको तो यही जो डब्ल्यूबीसी होते हैं ये मर जाते हैं, काम करना बंद कर देते हैं। डब्ल्यूबीसी का जीवन काल दो से चार दिन होता है। मनुष्य के हृदय की धड़कन की बात की जाए तो ये एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग सात परसेंट होता है। मनुष्य जितना वजन वाला होगा उसका सात परसेंट उसमें रक्त होगा, तो ये लगभग पाँच से छः लीटर के आसपास ही आता है, उतना ही सामान्य मनुष्य होता है। एक बार रक्त संचरण पूरे शरीर में तेईस सेकंड लगाता है, यानी कि एक बार पूरे ब्लड, ब्लड का जो सर्कुलेशन आपके शरीर में होने में तेईस सेकंड लगता है। रक्त समूह की खोज उन्नीस सौ एक में किसने की थी? लैंडस्टीनर ने। मनुष्य में चार तरह का रक्त समूह होते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। ओ जो होता है उसको सर्वदाता कहते हैं और ए बी जो होता है उसको सर्वग्राही कहते हैं। रक्त का पीएच मान 7.4 होता है और पिछले एनटीपीसी में पूछा गया था कि पूरे शरीर का पीएच मान क्या होता है, तो ये रक्त वाला पीएच मान ही पूरे शरीर का भी होता है 7.4। एक सामान्य मनुष्य का रक्त दाब कितना होता है? एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम होता है, याद रखिएगा। श्वसन में शर्करा का ऑक्सीकरण होता है। श्वसन का, श्वसन में शर्करा क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। मानव शरीर में होने वाली क्रियाओं का नियमन और नियंत्रण कौन करता है? ये तंत्रिका तंत्र के द्वारा होता है। प्रोटीन का पाचन आमाशय में हो जाता है। पाचन की प्रक्रिया मुख से ही प्रारंभ हो जाती है और अंतिम कहाँ होती है? ये जाकर के छोटी आंत में खत्म हो जाती है पाचन की प्रक्रिया। पाचन के बाद पचे हुए अपशिष्ट पदार्थ का अवशोषण कहाँ होता है? तो ये छोटी आंत में, मतलब पूरी तरह से भोजन का अवशोषण हो जाता है आपका छोटी आंत में, लेकिन पानी का अवशोषण जो है वो बड़ी आंत में जाकर होता है। ये बात आप याद रखिएगा। मनुष्य के शरीर में पाया जाने वाला सबसे बड़ा ग्रंथि कौन है? वो यकृत होता है, यानी लीवर जिसको आप लोग कहते हैं, जिसको जिगर भी दे देता है कभी-कभी। मनुष्य में वृक्क की संख्या कितनी होती है? दो। चौबीस घंटे में मनुष्य लगभग डेढ़ लीटर मूत्र उत्सर्जित करता है। हम लोग जो मूत्र उत्सर्जित करते हैं वो यूरिया के फॉर्म में होता है, लेकिन बाहर निकलने के बाद वो घंटा दो घंटा के बाद वो चेंज हो जाता है अमोनिया में, जिस कारण से गंध देने लगता है। मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? तो जो सामान्य मनुष्य होते हैं उनमें दो सौ छह हड्डियां होती हैं और जब नवजात शिशु होता है उसमें तीन सौ के आसपास हड्डियां होती है। खोपड़ी में हड्डियों की संख्या आठ होती है, जिसको क्रेनियम कहते हैं। क्रेनियम में हड्डियों की संख्या आठ होती है। शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस है, जो कान में होती है। कान में तीन हड्डी होता है, एक कान में तीन हड्डी, दोनों कान में जाकर छह हड्डी। कौन कौन? इसको इस ट्रिक से याद रख सकते हैं, M I S, malleus incus stapes, ये तीन हड्डियां आपके कान में होती है। इसमें सबसे छोटी हड्डी आपकी स्टेपिस होती है। और सबसे छोटी मांसपेशी की बात करें तो भी कान में होता है, स्टेप्स उसको कहा जाता है।
हार्मोन का कार्य सभी प्रकार के रासायनिक क्रियाओं को नियंत्रित करना होता है। पीयूष ग्रंथि को क्या कहते हैं? मास्टर ग्लैंड कहते हैं। मेडुला ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रित करता है, यानी कि ब्लड प्रेशर को। इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है? अग्नाशय में। अब कभी खखोर के पूछे कि अग्नाशय में कहाँ, तो दे देगा लैंगरहैंस की दीपिकाओं में। और उससे ज़्यादा भी खखोर के यदि पूछ ले कि लैंगरहैंस की दीपिकाओं में कहाँ से, तो उसके अंदर अल्फा, बीटा और गामा तीन सेल होती है, जिसमें बीटा सेल जो होता है उसके अंदर से इंसुलिन का स्राव होता है। और ये इंसुलिन का स्राव कम होने से हमें डायबिटीज हो जाता है, यानी कि चिनिया रोग हो जाता है। शरीर की वृद्धि एवं उपापचय की गति को नियंत्रित करने वाला हार्मोन क्या होता है? उसको थायरॉक्सिन नाम दिया गया है। ऐसा पुष्पीय पौधा जिसके बीज फल में नहीं ढका रहता उसको क्या कहते हैं? अनावृत बीजी कहते हैं। साग सब्जी तथा इस इत्यादि का अध्ययन जो है उसको कहते हैं ओलेरीकल्चर। टमाटर का रंग जो है वो लाल किसके वजह से होता है? लाइकोपीन के कारण। संसार का सबसे बड़ा पक्षी होता है शुतुरमुर्ग। शरीर का सबसे कठोर तत्व दांत के ऊपर जो एनामिल होता है वो सबसे कठोर तत्व होता है, और सबसे कठोर अंग कहे तो वो आपका जबड़ा होता है, ध्यान रखिएगा। मनुष्य का हृदय चार कोष्ठीय होता है। क्या क्या होता है? बायालिन, दयालिन, बयानिलय, दयानिलय, इस तरह से चार कोष्ठक होते हैं मनुष्य के हृदय में। कार्बोहाइड्रेट एवं वसा शरीर को क्या करता है? ऊर्जा प्रदान करता है। देखिए, विटामिन से शरीर को कोई फायदा नहीं, मतलब ऊर्जा नहीं मिलता है इससे, उससे वो बस एक तरह के एंजाइम का कार्य करता है, वो जल्दी जल्दी क्रियाओं को कराता है। लेकिन कार्बोहाइड्रेट और वसा से शरीर को ऊर्जा प्रदान होती है। तो कई लोग डॉक्टर के यहाँ जाते हैं, उससे बोलते हैं विटामिन लिख दीजिए, विटामिन लिख दीजिए। अरे विटामिन लिख देने से थोड़ा शरीर में शक्ति थोड़ा ना बढ़ जाएगा। हाँ, वो जो उपापचय क्रिया है उसको तेज कर देगा, उससे आपके अंदर जो आप खा रहे हैं उससे जो फायदा मिलने वाला है उसमें ज़्यादा बढ़ोतरी होगी, ना कि विटामिन आपके खा लेने से आपको कुछ हो जाएगा। मनुष्य के शरीर में लगभग कितना जल होता है? तो यह पैंसठ से लेकर अस्सी परसेंट तक जल होता है। जनरली लोग सत्तर परसेंट टिक आउट कर लेते हैं, क्योंकि सत्तर परसेंट ऑप्शन में होता है इसके बीच का। मनुष्य के लिंग निर्धारण के लिए पुरुष जिम्मेवार होते हैं, स्त्रियां नहीं। थायरॉक्सिन हार्मोन में आयोडीन होता है, इसकी कमी हो जाती है तो थायराइड या घेंघा नामक रोग हो जाता है। केल्विन में यदि शरीर का तापमान मापा जाए तो 310 केल्विन होता है। फ़ारेनहाइट में देखा जाए तो ये 98.6 फ़ारेनहाइट होता है, और सेल्सियस में देखा जाए तो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। तो तीनों आप याद रखिएगा। अल्प एवं असंतुलित भोजन से क्या होता है, हमें कुपोषण हो जाता है। मानव शरीर में कितने अमीनो एसिड होते हैं? 20 प्रकार के। 10 प्रकार के आपके मानव शरीर में ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, और 10 प्रकार के अमीनो एसिड हम लोग जो भोजन ग्रहण करते हैं उसमें से संश्लेषित कर लेते हैं। बढ़ते हैं आगे। दूध में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम और पोटेशियम मिलता है। क्या क्या मिलता है? कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, पोटेशियम और प्रोटीन मिलता है। इसमें विटामिन सी नहीं मिलता है, इसका हम दूध को संपूर्ण आहार नहीं कहा जाता है। यानी केवल दूध पी के आप जिंदा नहीं रह सकते हैं, क्योंकि आपको विटामिन सी की कमी हो जाएगी, इससे आपको स्कर्वी नामक रोग हो जाएगा, मुंह में छाले पड़ने लगेंगे, दांत टूटने लगेगा वगैरह बहुत सारे रोग हो जाएंगे।
मनुष्य के रक्त में हीमोग्लोबिन होता है और ये हीमोग्लोबिन जो है इसका सबसे अच्छा दोस्त कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। इसीलिए घर के अंदर दरवाज़ा बंद करके और अंगीठी जला के नहीं सोना चाहिए, नहीं तो उससे धुआं निकलेगा, आपके पूरे शरीर में फैल जाएगा, आप मर जा, आप मर सकते हैं उससे। अर्धसूत्री विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? आधी हो जाती है। ऑक्सीजन की कमी से हाइपोएक्जिमा नामक रोग होता है। देखिए जब कमी होगा तो हाइपो हो जाता है। देखिए किसी चीज़ की शरीर में यदि कमी हो रही है तो उस रोग के आगे में आपको हाइपो लगा हुआ मिलेगा, और यदि अधिकता हो जाती है तो उस रोग के नाम के आगे में आपको हाइपर लगा हुआ मिल जाएगा। जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो क्या कहते हैं? हाइपर टेंशन कहते हैं। बढ़ते हैं आगे। तंत्रिका तंत्र की इकाई को न्यूरॉन कहते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका की बात की जाए, सॉरी, सबसे बड़ी कोशिका की बात की जाए तो ये न्यूरॉन है, ठीक है। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका ये साइटिका होती है। ईस्ट का प्रयोग डबल रोटी बनाने में किया जाता है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी और यहाँ तक आप पहुँच चुके होंगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों तक शेयर कर देना ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिलते रहे बराबर। ये क्लास हम लोग मैराथन टाइप का कर रहे हैं क्योंकि इसमें हम लोग पूरा का पूरा बायो खत्म करने वाले हैं। वर्ण, सॉरी, देखिए वर्णांधता जिसको हम लोग कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं, यह मनुष्य में लाल तथा हरे रंग की पहचान को खो देता है मनुष्य, यदि आपको कलर ब्लाइंडनेस हो जाए तो। इसे डाल्टनिक रोग भी कहते हैं। इस कारण से आप आर्म फोर्सेस में नहीं जा सकते यदि आपको इस तरह की बीमारी रहेगी, यानी कलर ब्लाइंडनेस रहेगा तो। एड्स रोग एच I V virus से होता है। हीमोफीलिया रोग से रक्त में थका नहीं बनता है, यानी कि जब रक्त में थका नहीं बनता है तो विटामिन के की कमी से होता है। उसमें और भी बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं और ये जब बीमारी हो जाती है तो इसको हम लोग हीमोफीलिया कहते हैं और ये एक तरह की जेनेटिक बीमारी है। बढ़ते हैं आगे। क्वाशियोरकर तथा मरास्मस जो बीमारी है वो प्रोटीन की कमी से बच्चों में होता है। मनुष्य के शरीर में बाल्यावस्था जब होती है, मतलब नवजात शिशु जब होता है, तो उसमें लगभग 300 हड्डियाँ होती है, 207 यहाँ पर दिया है, ये गलत बात है। बढ़ते हैं आगे। मनुष्य के पसलियों में 24 हड्डियाँ होती है। एक्चुअली 24 नहीं, आप पसलियों में 25 हड्डियाँ याद रखिएगा, एक बीच में स्टर्नम होता है जो पसलियों को जोड़ के रखता है। कई बार देखिए बुक में गलत होता है, तो यदि आपको पता हो, आपको लग रहा हो कि इसमें हमने कुछ गलत बता दिया या फिर बुक में कुछ गलत है, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे और मुझे जहाँ तक जो भी बातें पता रहेगी वो मैं आपको टिक आउट करके बताता ही चलूँगा। बुक में भी बहुत सारा कुछ गलत हो सकता है, कभी कभी मिसप्रिंट हो जाता है। शरीर को संतुलित बनाए रखने के लिए कौन सा कार्य होता है? सेरिबलम, सेरिबेलम जो है संतुलित बनाकर रखता है। और यही आप दारू जब पी लेते हैं तो सेरिबेलम आपका काम करना बंद कर देता है। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन 1350 ग्राम होता है। मनुष्य में प्रतिदिन लगभग 1.5 लीटर मूत्र बनता है। रक्तदाब की माप आप लोग करते हैं किससे? एस्फिगो मैनोमीटर से। हृदय का वजन 300 ग्राम होता है। दूध में उपस्थित प्रोटीन जो होता है उसको केसीन कहते हैं। मनुष्य के लार में टाइलिन नामक एंजाइम होता है जो बच्चों में खास करके ज़्यादा होता है।
मृत जो आरबीसी होता है वो देखिए यहाँ पे यकृत दे दिया है, यकृत में नष्ट नहीं होता, ये जाके आपका प्लीहा, जिसको स्प्लीन कहते हैं, जो आपके शरीर के लेफ्ट मतलब आपके पेट का लेफ्ट भाग में ये रहता है और राइट भाग में आपका लीवर रहता है और लेफ्ट भाग में स्प्लीन रहता है। तो वहीं पे जाके आरबीसी जो है वो नष्ट होता है, उसको आरबीसी का कब्रगाह कहते हैं। अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। इंसुलिन रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। इंसुलिन की खोज किसने की थी? बैंटिंग बेस्ट ने 1921 ईस्वी में। पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। जितना भी भोजन पचता है उसका अवशोषण कहाँ होता है? छोटी आंत में, और पानी का अवशोषण बड़ी आंत में। विटामिन बी बारह में क्या पाया जाता है? कोबाल्ट, इसलिए उसका नाम होता है, मतलब वैज्ञानिक नाम विटामिन बी बारह का साइनोकोबाल्मिन। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? आंवला। आंवला चाहे आप जिस रूप में खाएं, अचार बना के खाएं, चटनी बना के खाएं, मुरब्बा बना के खाएं, हर रूप में आपको फायदा करने वाला है, क्योंकि उसमें विटामिन सी सबसे अधिक पाया जाता है। आयोडीन की कमी से घेंघा, गलगंड इत्यादि बीमारी आपको हो जाती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान ऑक्सीजन जल के अपघटन से प्राप्त होता है। कई बार पूछा जाता है कि हमें जो ऑक्सीजन प्राप्त होता है वो कहाँ से आता है, तो जो पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं, एक्चुअली देखिए पौधे जब प्रकाश संश्लेषण करते हैं उनके जो उनकी जो पत्तियां होती हैं उनमें क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है, ठीक है, और उस पर जो सूर्य का प्रकाश पड़ रहा होता है, यदि हंड्रेड परसेंट प्रकाश पड़ रहा है तो पत्तियां जो होती है मात्र उसका आधा परसेंट यूज करती हैं अपने भोजन को बनाने में, और नीचे से जो पानी उनके जड़ों द्वारा सोखा गया है वही पानी जो है वो टूट करके और हमें ऑक्सीजन प्रदान करता है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे तेज लाल रंग में होती है। रक्त का थक्का बनाने में विटामिन के बहुत ही कारगर होता है, कई बार पूछा जाता है। विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने की थी, ये पोलैंड के थे। बढ़ते हैं आगे। वसा की कमी से शरीर के विकास अवरुद्ध हो जाता है। पत्तियों का हरा रंग उसमें विद्यमान पर्णहरित या फिर क्लोरोफिल के कारण होता है। क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है, याद रखिएगा। पौधे का जनन अंग क्या है? फूल होता है। गाजर, मूली, चुकंदर, शलगम, शकरकंद, ये सब जड़ हैं। जड़ को कैसे आप पहचानिएगा? तो जो हचाक से नीचे चल जाए, मतलब इस तरह से नुकीला हो नीचे से, वो समझ जाएगा वो जड़ का प्रकार है। इसमें देखिए कोई भी नोड, इंटरनोड इत्यादि नहीं है, सीधा सीधा अंदर चल गया। जैसे गाजर होता है ऐसे नीचे जमीन में, मूली, चुकंदर, ये सब कैसा होता है, सीधा नीचे चल जाता है। तो ये सब क्या है, जड़ है। और बात करते हैं कि आपको कैसे मालूम पड़ेगा कि कोई तना है और धरती के अंदर ही है, तो तना कैसे है भाई? तो जो देखिए आलू देखिएगा तो देखिएगा चारों तरफ ढचकल पचकल ऐसे रह रहा है, तो उससे क्या होता है, उसको इंटरनोड या नोड कहते हैं, ठीक है। उसके नीचे देखिएगा बालनुमा संरचना होती है, वो जड़ होता है, और ये होता है, ये आलू जो है वो एक्चुअल में तना होता है। तो जिसमें नोड और इंटरनोड हो उसको आप लोग कह सकते हैं कि वो क्या है, तना है। जैसे अदरक, हल्दी, आलू, प्याज, लहसुन, ये सब क्या है, भूमिगत रूपांतरित तना है। पत्तियों का प्रमुख कार्य पौधों के लिए भोजन तैयार करना है। पत्तियों के लिए प्रमुख कार्य क्या है? पौधों के लिए भोजन तैयार करना। लसिका क्या करती है? तो घाव को भरने में मदद करती है लसिका। बढ़ते हैं हम लोग आगे। अगला हमारा प्रश्न है, शरीर के अंदर रक्त का थका किसी कारण नहीं जमता है? तो शरीर के अंदर हिपैरिन होता है, जिस कारण से ब्लड हमारे शरीर के अंदर नहीं जमता है। यदि हिपैरिन नहीं होता तो शरीर के अंदर ही जम जाता है और हम लोग मर जाते हैं, लेकिन बाहर जैसे ही निकलता है ब्लड तो जम जाता है, वो फाइब्रिनोजन के कारण होता है। ब्लड बैंक में रक्त को 40 डिग्री फ़ारेनहाइट या फिर 2 से 6 डिग्री सेल्सियस पे सुरक्षित करके रखा जाता है। रक्त का थका बनाने के लिए अनिवार्य प्रोटीन फाइब्रिनोजन है। एंटीजन लाल रुधिर कणिकाओं में यानी कि आरबीसी में एंटीजन पाया जाता है। एंटीबॉडी एक प्रकार का प्रोटीन है जो रक्त के प्लाज्मा में पाया जाता है। प्लाज्मा को यदि निकाल दे रक्त से तो केवल सीरम बच जाएगा। पौधों में सौर ऊर्जा को क्या कहते हैं? फोटोट्रोपिज्म कहते हैं। कोशिका को अध्ययन करने को साइटोलॉजी कहते हैं। शरीर के लगभग साठ गुने दस के पावर पंद्रह कोशिकाएं शरीर में पाई जाती हैं। मैंने बताया था उस समय कि पाँच करोड़ से अधिक कोशिकाएं पाई जाती हैं, सॉरी वो तो दूसरा कुछ था। साठ गुने दस के पावर पंद्रह कोशिकाएं पाई जाती हैं। विश्व का सबसे बड़ा फल कौन सा है? कटहल होता है। राइबोसोम को प्रोटीन का फैक्ट्री कहते हैं। पर्णहरित क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु पाया जाता है, मैंने कई बार बता दिया। हरित लवक यानी क्लोरोफिल के अलावा कैरोटीन तथा जेंथोफिल नामक पदार्थ भी पाए जाते हैं। हरित लवक यानी हरित लवक में क्या क्या पाया जाता है? कैरोटीन, जेंथोफिल, क्लोरोफिल इत्यादि सब कुछ पाया जाता है। जेनेटिक शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? डब्ल्यू वाटसन ने 1905 में किया था। पुरुष का एक्स वाई गुणसूत्र ही संतान के लिए लिंग निर्धारण में सहायक होता है, महिलाओं का कोई लिंग निर्धारण में योगदान नहीं होता है। युगलीना को हरा प्रोटोजोआ कहा जाता है। भूमि पर पाया जाने वाले पौधे में प्रथम पौधा जो है वो ब्रायोफाइटस है। वनस्पति विज्ञान का जनक थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। मेंडल ने शोध के लिए मटर के पौधे का प्रयोग किया था। प्रकाश संश्लेषण केवल दिन में होता है, याद रखिएगा, रात में प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है। इसी कारण पौधे जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने लगते हैं। इन्फ्लुएंजा वायरस होने का क्या कारण है? तो ये सॉरी इन्फ्लुएंजा जो है वो वायरस के द्वारा होने वाला रोग है। एस्कैरिस जो है मनुष्य के आंत में पाया जाता है। श्वसन केंद्र मेडुला में स्थित होता है। मनुष्य के चेहरे में चौदह हड्डियां होती है। केसीन के कारण सॉरी केसीन जो है वो दूध में सबसे अच्छा मतलब दूध केसीन का सबसे अच्छा स्रोत दूध को माना जाता है। शरीर में कार्बोहाइड्रेट का उपापचय इंसुलिन के द्वारा किया जाता है। जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है। जनन कोशिकाओं में किस तरह का विभाजन होता है? अर्धसूत्री विभाजन। जीव द्रव्य में सबसे अधिक मात्रा पानी की होती है। प्रकाश संश्लेषण में पौधे ऑक्सीजन से जल को ग्रहण करते हैं।
पुष्प के जनन चक्र पुमंग एवं जयांग के माध्यम से हो पाता है। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का उपयोग करते हैं। पेनिसिलिन एंटीबायोटिक वर्ग के अंतर्गत आता है। पेनिसिलिन किसके अंतर्गत आता है? पेनिसिलिन हो गया है, जेंटामाइसिन हो गया, ये सब किसके अंदर आते हैं? एंटीबायोटिक के अंदर आते हैं। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अनुवांशिक गुण को किसके द्वारा ले जाता है? क्रोमोसोम्स के द्वारा ले जाया जाता है। मानव शरीर में सबसे अधिक तंत्रिका कोशिकाएं मस्तिष्क में पाई जाती हैं। विटामिन बी और सी जल में घुलनशील होते हैं। और एटीपी का निर्माण यानी कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट का निर्माण कहाँ होता है? ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और विटामिन ए, ई, डी के जो है वो सब वसा में घुलनशील होते हैं, जल में घुलनशील नहीं होते हैं। लार जो है स्टार्च के पाचन में सहायक होता है। किसके पाचन में? स्टार्च जो आता है यानी जिसको चोकर कह लें आप लोग आम भाषा में, उसको पचाने में लार आपका सहायता करता है। एटीपी क्या है? ऊर्जा की इकाई है। कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था। अनुवांशिकी का नियंत्रण डीएनए के द्वारा होता है। मलेरिया का कारक प्रोटोजोआ प्लाज्मोडियम है। मलेरिया रोग का संक्रामक मादा एनोफिलीज मच्छर होता है, यही उसका वाहक होता है। एड्स का पूर्ण रूप क्या होता है? Acquired immuno deficiency syndrome. AIDS में श्वेत रक्त कण जो होते हैं वो प्रभावित हो जाते हैं। छोटी माता का मुख्य कारण जो है वो वेरिसेला विषाणु के कारण छोटी माता हो जाती है, यानी चिकन पॉक्स हो जाता है। मेढक में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? 26 और मनुष्य में जो होता है 46 होता है। अंडाशय से बनने वाले फल को सत्य फल कहते हैं, जिसमें अंडा, जो अंडाशय में नहीं बनता है उसको असत्य फल कहते हैं। ग्लूकोज का निर्माण पौधों में होता है जो स्टार्च के रूप में संग्रहित रहता है। मानव शरीर में तंत्रिका कोशिका सर्वाधिक लंबी 90 सेंटीमीटर तक होती है। एटीपी से प्राप्त ऊर्जा से कोशिकाएं वृद्धि तथा प्रजनन करती हैं। एटीपी से जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसी से कोशिकाएं जो होती है वो वृद्धि करती हैं तथा प्रजनन करती हैं। इकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? रीटर ने किया था। जेनर ने ही सर्वप्रथम वैक्सीन शब्द का प्रयोग किया था। एक्स किरणों द्वारा रोग का पता लगाना तथा उसके उपचार के लिए अध्ययन को क्या कहते हैं? रेडियोलॉजी कहते हैं। प्राचीन जैव तकनीक का सर्वप्रथम उपयोग क्या था? अल्कोहल था। एंजाइम यानी प्रोटीन किस उत्पादन की प्रक्रिया द्वारा को बढ़ा देता है? एंजाइम यानी कि प्रोटीन जो है वो किसी उत्पादन की प्रक्रिया को तेज कर देता है। बैंगनी रंग के प्रकाश में सबसे कम और लाल रंग के प्रकाश में जो है प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है। ये दोनों चीज याद रखिएगा। कशेरुक रज्जु में इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं होती हैं। सबसे छोटा गुणसूत्र कवकों में तथा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा गुणसूत्र ट्रिलियम पौधे में होता है। समसूत्री विभाजन कायिक कोशिकाओं में होता है। अर्धसूत्री विभाजन ये आपके मनुष्य के अंदर होता है। ब्रेन की बीमारी को ईईजी के द्वारा पहचाना जाता है। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का मस्तिष्क जो है वो प्रभावित हो जाता है। शहद का प्रमुख घटक फ्रक्टोज होता है।
फ्लोरीन तत्व का संबंध दांतों को, दांतों की विकृति से है। जैसे ही फ्लोरीन की अधिकता होगी, हमारे दांत जो होंगे वो सड़ के गिरने लगेंगे। बढ़ते हैं हम लोग आगे। ऊंट अपने कुबड़ का प्रयोग वसा के संग्रह के लिए करता है। शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा है। देखिए, सबसे बड़ा ग्रंथि का है तो आपका जिगर हो जाएगा, यानी कि लीवर हो जाएगा, और सबसे बड़ा अंग का है तो आपका त्वचा हो जाएगा। शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? प्रोटीन से। दूध के खराब होने का कारण कौन सा जीवाणु है? लैक्टोबैसिलस जीवाणु होता है। लीवर में भविष्य के लिए कौन सा विटामिन सुरक्षित रहता है? Vitamin A. कैरोटीन के कारण गाय का दूध जो है वो हल्का पीला दिखाई देता है। मानव शरीर में जल की कमी के कारण डिहाइड्रेशन हो जाता है, जिसमें NaCl आपके शरीर में कम पड़ जाता है। मछलियों का जो यकृत होता है उसके अंदर विटामिन डी जो होता है उसके तेल में होता है, या फिर आपको सूर्य के प्रकाश में मिल जाएगा। रक्त में लाल रंग हीमोग्लोबिन के कारण होता है। हृदय का पहला प्रतिस्थापन जो है वो क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। अस्थमा रोग एलर्जी के कारण होता है। वृद्धि हार्मोन पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित होता है, इसी कारण आपका हाइट जो है वो बढ़ता घटता है। थायरोक्सिन हार्मोनों में आयोडीन होता है। रक्तदाब का नियंत्रण अधिवृक्क यानी कि एड्रिनल ग्रंथि द्वारा होता है। अब ये एड्रिनल ग्रंथि होती कहाँ है? किडनी के ठीक ऊपर में। एस्ट्रोजन क्या है? एक तरह का स्त्रीलिंग हार्मोन है। विकास का सिद्धांत किसने दिया था? ये चार्ल्स डार्विन ने दिया था। अस्थियों का अध्ययन ऑस्टियोलॉजी कहलाता है। ईस्ट और मशरूम जो है वो फफूंद श्रेणी का है। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प जिसको किंग कोबरा कहते हैं। गोल कृमि से होने वाले रोग को फाइलेरिया कहते हैं। शरीर में पित्त का निर्माण यकृत में होता है और स्टोर कहाँ होता है? जाके गोल ब्लैडर में स्टोर होता है। मानव शरीर का, सॉरी, मानव जाति का अध्ययन जो है इसको एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। इसका एक सब्जेक्ट भी है जो लोग यूपीएससी की तैयारी में इसको ऑप्शनल में रख लेते हैं। एंटीबॉडी का निर्माण लिम्फोसाइट में होता है। एंटीबॉडी का निर्माण कहाँ होता है? लिम्फोसाइट में होता है। बीसीजी का पूर्ण नाम बैसिलस कैमिटी ग्यूरिन होता है। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन करने वाला पौधा कौन सा है? क्लोरेला। जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1802 ईस्वी में लैमार्क तथा ट्रेविरेनस ने किया था। किसने किया था? लैमार्क और ट्रेविरेनस ने किया था। बढ़ते हैं हम लोग आगे। पारिस्थितिकी तंत्र में सजीव तथा निर्जीव घटक होते हैं। जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार होता है। ग्लूकोज का निर्माण पौधों में होता है जो स्टार्च के रूप में संग्रहित रहता है। उगते हुए बीज अनॉक्सी श्वसन करते हैं। प्लेग किस तरह की बीमारी है? एक संक्रामक बीमारी है जिसे आने वाली मौत को काली मौत कहते हैं। यह चूहों की वजह से फैलता था। जीव वातावरण परिवर्तन के अनुरूप अपने आप को ढालते हैं जो अनुपूरक कहलाता है, यानी कि एडेप्टेशन कहलाता है, अनुकूलन कहलाता है। अनुपूरक नहीं, अनुकूलन कहते हैं।
उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना तथा इस वीडियो को लाइक भी कर देना यार। डीएनए की सर्वप्रथम पहचान मैकिलाइड तथा मैककार्टी ने 1944 में किया था। डीएनए कोशिका को प्रोटीन संश्लेषण के लिए निर्देश देते हैं। संपूर्ण जीव जगत को पांच भागों में बांटा गया है। कौन कौन? यह है मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक, पादप एवं जंतु। इन्हीं भागों में संपूर्ण जीव को बांटा गया है। उत्पादक, उपभोक्ता तथा अपघटक ये परितंत्र के जैवीय घटक हैं। सब एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं। हाइड्रोस्फीयर में जलमंडल तथा लिथोस्फीयर में स्थल मंडल आते हैं। हाइड्रो जैसे ही हुआ तो समझिए जल के बारे में बात हो रही है, लिथो जैसे ही हुआ समझिए चट्टान के बारे में बात हो रही है। ऑक्सीजन का निर्माण साइनोबैक्टीरिया के ऑक्सीजन का निर्माण साइनोबैक्टीरिया द्वारा प्रारंभ हुआ। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जिसको पीएम कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम नागोली ने 1855 ईस्वी में किया था। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज कोलिकर ने 1880 में की थी। पसीना तथा आंसुओं में लाइसोजाइम एंजाइम होता है जो बहुत से जीवाणुओं को नष्ट करता है। तंबाकू व्यसन इनमें उपस्थित निकोटीन के कारण होता है। तंबाकू में निकोटीन होता है, इस वजह से जो एक आध बार आदमी खा लेता है उसको बार बार मन करता है खाने के लिए। बात करते हैं उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में फंक ने विटामिन की खोज की थी। ए डी के वसा में घुलनशील, बी जो है और सी वो जल में घुलनशील। विटामिन ई जंतु जंतुओं में अपने आप बनता है। विटामिन बी वन को शरीर में संचित नहीं किया जा सकता, वो बाहर निकल जाता है। किण्वन विधि से तैयार होने वाला सर्वप्रथम फल सॉरी अम्ल जो है वो लैक्टिक एसिड है। जंतुओं में पाए जाने वाला महत्वपूर्ण एस्टेरॉयड इसको कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। क्लोरोप्लास्ट सूर्य से प्रकाश ऊर्जा लेकर उसे रासायनिक ऊर्जा में संचित रखता है। क्लोरोप्लास्ट क्या करता है? प्रकाश, सूर्य से प्रकाश ऊर्जा लेकर उसे रासायनिक ऊर्जा में संचित रखता है। साधारणतया हरे पौधे पर संपूर्ण प्रकाश का केवल आधा परसेंट भाग ही प्रकाश संश्लेषण में उपयोगी होता है। साधारणतया प्रकाश संश्लेषण की दर श्वसन दर के से सात गुनी अधिक होती है। समसूत्री विभाजन जिसको माइटोसिस कहते हैं, ये कायिक कोशिकाओं के कारण में होता है। अर्धसूत्री विभाजन से गुणसूत्रों की संख्या आधा हो जाती है। पर्णहरित में उपस्थित प्रमुख धातु मैग्नीशियम है। मसूड़ों द्वारा खून निकलना विटामिन सी की कमी के कारण होता है। हैजा का टीका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने की थी। मानव जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? ऑर्थोपोडा फाइलम है। हर तीन में से एक चीज आपको, मतलब हर तीन में से दो चीज आपको मान के चलो ऑर्थोपोडा ही दिखेगा। रक्त को शुद्ध किडनी करता है। रक्त को शुद्ध कौन करता है? किडनी करता है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
आमाशय में भोजन का पाचन अम्लीय माध्यम से होता है, लेकिन जैसे ही ये छोटी आंत की तरफ बढ़ता है इसको क्षारीय हो जाना पड़ता है। हृदय का मुख्य कार्य संपूर्ण शरीर में रक्त का परिसंचरण करना है। श्वेत रुधिर कोशिका यानी कि डब्ल्यूबीसी का आकार निश्चित नहीं होता है। डब्ल्यूबीसी में हीमोग्लोबिन अनुपस्थित होने के कारण यह रंगहीन होता है। रक्त क्षारीय होता है जिसका पीएच मान 7.4 होता है। आरएच एक प्रकार का एंटीजन होता है जो लाल रक्त कण में पाया जाता है। आरएच फैक्टर आरबीसी में पाया जाता है। वृक्क का निर्माण नेफ्रॉन के द्वारा होता है, यानी किडनी का निर्माण कौन करता है? नेफ्रॉन करते हैं। मनुष्य में वृक्क की संख्या दो होती है। नेफ्रॉन को वृक्क की कार्यात्मक इकाई कहते हैं और नेफ्रॉन की जो यदि न्यूरॉन दे दे तो मस्तिष्क की कार्यात्मक इकाई हो जाएगी। मस्तिष्क जो है तंत्रिका तंत्र का सर्वप्रमुख अंग है। मांसपेशियों का कार्य मुख्य कार्य शरीर के अंगों को गति प्रदान करना है। मांसपेशियों का मुख्य कार्य क्या है? शरीर के अंगों को गति प्रदान करना। शर्करा जल में घुलनशील होता है, इसमें मुख्यतः ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज होता है। रुक्षांश भोजन का एक अवयव है जो पौधों में सेलुलोज के रूप में पाया जाता है, यानी कि रफेज जिसको कहते हैं। रुक्षांश का मुख्य कार्य पानी को रोक कर रखना है, जिससे कब्ज की शिकायत नहीं होती है। अर्धसूत्री विभाजन तरुण पुष्प कोशिकाओं में पाया जाता है। जंतु कोशिकाओं में सेलुलोज नहीं पाया जाता है। हाइड्रोफोबिया रोग किसके कारण होता है? विषाणु के कारण, जो कुत्ते के काटने से होता है। केंचुआ का कोई नेत्र नहीं होता है। भारत में सबसे बड़ी मछली जो है वो है व्हेल शार्क। सबसे ज्यादा दिन तक जीवित रहने वाला पक्षी ऑस्ट्रिच। कौवा का वैज्ञानिक नाम कोवर्स स्प्लेंडस, कोवर्स स्प्लेंडस। मानव शरीर का हाइपोथैलेमस शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है। मांसाहारियों में सामान्यतः आहार नाल सबसे बड़ा होता है। बढ़ते हैं आगे। शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संग्रह ग्लाइकोजन के रूप में होता है। मनुष्य में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है, यानी शरीर में ऊतक का निर्माण कहाँ से होता है? प्रोटीन से होता है। प्रोटीन को बिल्डिंग ब्लॉक एलिमेंट्स कहते ही हैं। हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक लौह यानी कि एफी है। हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है? एफी यानी कि लोहा। मानव मस्तिष्क में स्मरण शक्ति कॉर्टेक्स में होती है। पर्णहरित में उपस्थित मुख्य धातु मैग्नीशियम है। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन जल की कमी के कारण होता है। रक्तदाब का नियंत्रण अधिवृक्क करता है। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? अधिवृक्क के माध्यम से होता है। बढ़ते हैं हम लोग आगे। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, इसको हम लोग अभी करने वाले हैं। ये आपका गुर्दा का मुख्य कार्य शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना है, यानी कि शरीर से जितने भी गंदे चीज है, चाहे वो पसीना के रूप में कुछ निकल जाता है, जैसे कुछ टॉयलेट के रूप में निकल जाता है, तो जो ये गुर्दा जो है वो शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकलने का काम करता है। मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि होती है। विटामिन डी को हार्मोन भी कहा जाता है।
लौह का अंश सबसे अधिक किस सब्जी में पाया जाता है? तो आपको हरी सब्जियों में लोहा है, खास करके पालक में देखने को ज़्यादा मिलता है। मलेरिया रोग तिल्ली को प्रभावित कर देने स्प्लीन को डिस्टर्ब कर देता है, जिस कारण आरबीसी जाकर उसमें मर ही नहीं पाता है। अमातिसार रोग किससे होता है? अमीबा से होता है। मानव में गुर्दे का रोग कैडमियम के प्रदूषण से होता है। दूध के प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम रेनिन कहलाता है। विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। डायनासोर को मेसोजोइक सरीसृप थे। डायनासोर क्या थे? एक तरह के मेसोजोइक सरीसृप थे। शरीर में ताप का नियमन मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस नामक अंग से होता है। श्वेत रक्त कणिकाएं बाहरी कीटाणुओं से शरीर की रक्षा करती हैं। विश्व का सबसे बड़ा स्थलीय स्तनधारी अफ्रीकन हाथी है। संसार का सबसे तेज दौड़ने वाला प्राणी चीता है। सबसे छोटा न उड़ने वाला पक्षी कीवी जो न्यूजीलैंड में पाया जाता है। प्रोटीन शरीर की वृद्धि में सहायता करता है। कार्बोहाइड्रेट और वसा शरीर को ऊर्जा मिलता है। जीवन की उत्पत्ति कब हुई थी? प्री कैम्ब्रियन काल में हुई थी। ताड़पीन का जो तेल होता है वो चीड़ के वृक्षों से पाया जाता है। होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति के जनक हनीमैन है। एस्पिरिन के सेवन से हृदय रोग का खतरा कम हो जाता है। विश्व की प्रथम परखनली शिशु का नाम लुई ब्राउन था। विश्व का प्रथम परखनली शिशु का जन्म 28 जुलाई 1978 को इंग्लैंड में हुआ था। इसका नाम था लुई ब्राउन। सोमेटोट्रोपिन नामक हार्मोन की कमी से बौनापन हो जाता है। क्लोरीन नामक तत्व को असंतुलित मात्रा में लेने पर क्लोरिसिस नामक रोग होता है। कौन से रोग? क्लोरिसिस। दूध में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम में पोटेशियम मिलता है, विटामिन सी नहीं मिलता। माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन के दौरान ऊर्जा निकलती है। न्यूक्लिक अम्ल दो तरह का होता है, डीएनए तथा आरएनए। इसको बोलते हैं डाई ऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड और इसको राइबोज न्यूक्लिक एसिड। सबसे अधिक गुणसूत्र ऑसियोग्लोसम नामक फर्न में होता है। गुर्दे का भार लगभग 150 ग्राम होता है। देखिए ऑसियोग्लोसस जो होता है इसमें 1500 से अधिक गुणसूत्र होते हैं। मनुष्य का रक्त, रक्त में हीमोग्लोबिन होता है, इसमें लोहा पाया जाता है। हेपेटाइटिस यकृत का एक रोग होता है, यानी कि लीवर में एक तरह का रोग हो जाता है, हेपेटाइटिस ए बी सी इस तरह से करके। हिपोक्रेटस को चिकित्सा शास्त्र का जनक कहा जाता है। क्रोमोसोम शब्द का प्रयोग जो है 1888 में डी वाल्डेयर ने किया था। एड्स का खोज सर्वप्रथम यूएसए के डॉक्टर गोटलिएव के द्वारा 1981 में की गई थी। टिटनस रोग क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी नामक साइनम बैक्टीरिया से होता है। इसको धनुष टंकार रोग भी कहते हैं या फिर लॉक जॉ भी कहते हैं। पीयूष ग्रंथि यानी पिट्यूटरी ग्लैंड मस्तिष्क के अधर तल में स्थित होता है। आगे आते हैं हम लोग, थायराइड ग्रंथि गर्दन में ट्रैकिया और लैरिंस के आधार तल पर स्थित होता है।
पीयूष ग्रंथि का भार 0.6 ग्राम होता है। सेरिब्रम का कार्य बुद्धिमत्ता, याददाश्त, चिंतन, इच्छा शक्ति इत्यादि को नियंत्रित करना है। प्लीहा को आरबीसी का कब्रगाह तथा ब्लड बैंक कहते हैं। रक्त का तरल भाग प्लाज्मा होता है। पीत रस का पीएच मान 7.5 होता है। पीत रस पीला एवं हरा रंग का द्रव है जो क्षारीय होता है। लाइसोसोम को सर्वप्रथम उन्नीस ईस्वी में डी दुबे ने देखा था। गुणसूत्रों में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ को क्या कहते हैं? जीनोम्स कहते हैं। सबसे छोटा पक्षी हमिंग बर्ड है जो उल्टा भी उड़ सकता है। स्तनधारियों के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर। स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान बकरी का होता है, लगभग उनचालीस डिग्री सेल्सियस। हमारे शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस। प्लाज्मा पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का क्या करता है? संवहन करता है। हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सी बीमारी? एनीमिया नामक रोग होता है। देखिए, हीमोग्लोबिन की कमी होगी तो आपके अंदर लोहा की कमी होगी, यानी कि आयरन की कमी होगी तो एनीमिया नामक रोग हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। मनुष्य के आहार नाल की कुल लंबाई लगभग 32 फीट होती है। इंसुलिन की खोज बेंटिंग ने 1921 में की थी। इंसुलिन जो है रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है। सेरिबेलम मस्तिष्क का दूसरा बड़ा भाग है जो शरीर को संतुलित तथा मांसपेशियों के कार्यों को नियंत्रित करता है। प्रोटीन का नामकरण सर्वप्रथम मुल्डर ने 1840 ईस्वी में किया था। कैंसर बीमारियों का एक जटिल समूह है जो शरीर के कई भागों को प्रभावित करता है। कोबाल्ट 60 का प्रयोग कैंसर से पीड़ित रोगियों के उपचार के लिए किया जाता है। कैंसर का अध्ययन ऑन्कोलॉजी कहलाता है। विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। बढ़ते हैं हम लोग आज के लास्ट पैराग्राफ की ओर। उम्मीद है कि आपको ये पूरा का पूरा सेशन अच्छा लगा होगा और इससे आपको काफ़ी फायदा मिल रहा होगा। तो बढ़ते हैं आगे। मानव भारत में एड्स रोग का सर्वप्रथम रिपोर्ट रिपोर्ट जो है उन्नीस सौ छियासी में आया। खोज किया गया अठारह उन्नीस सौ इक्यासी में, लेकिन भारत में अठारह उन्नीस सौ छियासी में पता चला। शरीर के कैंसर प्रभावित कोशिका को नियोप्लाज्म या ट्यूमर कहते हैं। मानव शरीर में करीब 50 लाख बाल होते हैं। सबसे बड़ा पत्ती वाला पौधा विक्टोरिया रीजिया है। भारत में प्रथम परखनली शिशु का जन्म 6 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को मुंबई में हुआ था। भारत के प्रथम परखनली शिशु का जन्म, शिशु का नाम जो था वो इंदिरा रखा गया था। एक्यूपंचर शरीर के अंगों को सुई चुभोकर इलाज करने की एक चीनी पद्धति है, यानी कि चाइना की पद्धति है। मलेरिया रोग प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है, जिसको मादा एनोफिलीज मच्छर जो है कैरी करते हैं। राइजोबियम जीवाणु दलहन के जड़ों में पाए जाते हैं। चीनी का एरिल भाग खाया जाता है, सॉरी लीची जो है उसका एरिल भाग खाया जाता है। निषेचन के बाद जीव जो है, सॉरी बीज बीजांड से बनता है। निषेचन के बाद बीज कहाँ बनता है? बीजांड से बनता है। सत्यफल अंडाशय से उत्पन्न होता है। जल का संवहन जाइलम के द्वारा होता है, फूड का संवहन फ्लोएम के द्वारा होता है। विषाणु की खोज अठारह सौ बानवे ईस्वी में इवानोविस्की ने की थी। किसने की थी? इवानोविस्की, यानी कि वायरस की खोज इवानोविस्की ने। पोलियो का टीका सबसे पहले जॉन सॉल्क ने तैयार किया था।
मनुष्य में मेरुदंड से इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं। श्वेत रक्त कण को ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है। होम्योपैथी के जनक सैमुअल हनीमैन है। होम्योपैथी दिवस 10 अप्रैल को मनाया जाता है, इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर। हाइड्रोफोबिया रोग विषाणु द्वारा उत्पन्न होता है। प्रथम प्रतिजैविक जिसको एंटीबायोटिक्स कहते हैं वो पेनिसिलिन था। साइकस एक जीवित जीवाश्म है। सबसे बड़ा बीजांड साइकस में होता है, ये जीवित जीवाश्म है सबसे बड़ा। तना काट गला के प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है। तना काट जो है वो गन्ना के प्रवर्धन के लिए उपयोग किया जाता है। आम का वनस्पतिक नाम क्या है? मैंगीफेरा इंडिका। तंबाकू की पत्तियों में निकोटीन होता है। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने किसने दिया था? ह्यूगो डी ब्रिज ने दिया था। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है। विकास का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने। जैव विकास को सर्वप्रथम लेमार्क ने समझाया था। सार्स का पूर्ण रूप क्या होता है? Severe acquired respiratory syndrome. SARS भी क्या है? एक विषाणु जनित रोग है। यही सार्स जो है ये कोरोना के रूप में आया था आपके सामने। आंसू लैक्रिमल ग्रंथि से स्रावित होता है। ये, ये सब एक्सेक्टरी ग्लैंड है, मतलब बाह्य ग्रंथि इनको कहा जाता है। इनमें डक्ट होता है, यानी कि नाली इसके अलग से होती है। और जो अंतःस्रावी ग्रंथि होती है उसमें नाली नहीं होती है, मतलब कोई डक्ट नहीं होता, जिस वजह से उनमें से हार्मोन्स निकलते हैं, वो ब्लड में ही मिल जाते हैं। मानव शरीर के त्वचा पर तीन किस्म के इष्ट पाए जाते हैं। मानव में रुधिर की जो उत्पत्ति होती है वो भ्रूण की मीसोडर्म से होती है। मानव शरीर में 24 तत्व होते हैं, जिसमें हाइड्रोजन सबसे अधिक तिरसठ परसेंट होता है। रक्त में घुला हुआ कैल्शियम मस्तिष्क में स्थित निद्रा केंद्र को नियंत्रित करता है। तो इस तरह से उम्मीद करते हैं कि आपके बायोलॉजी से अब एक भी प्रश्न छूटने वाले नहीं हैं, यदि आप वीडियो को लास्ट तक देख चुके हैं तो। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले सेशन में, जिसमें हम लोग केमिस्ट्री का पूरा का पूरा सुपड़ा साफ करेंगे। फिर उसके अगले सेशन में हम लोग फिजिक्स का सुपड़ा साफ करेंगे। और हाँ, इसके पहले मैंने मॉडल सेट वाइज वीडियोस कर रखे हैं, उसको जाकर के आप चेकआउट कर सकते हैं प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो मैं प्लेलिस्ट का लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाइए और उन भी वीडियोस को देखिए, ढेर सारा प्यार दीजिए। जय हिंद, धन्यवाद।